Hello everyone, welcome to go for agriculture. So guys, आज के लेक्चर में हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है order orthoptera. तो गाइज, हमारा जो लेक्चर नंबर 21 था उसमें मैंने बताया था कि क्लासिफिकेशन ऑफ जो इंसेक्टा क्लास है उसका ऑर्डर तक में कैसे क्लासिफिकेशन करते हैं, उसमें से भी मैंने आपको 29 ऑर्डर्स के बारे में बताया था, ठीक है। और लास्ट लेक्चर में मैंने ये भी बताया था कि कौन-कौन से ऑर्डर जो हैं इंपॉर्टेंट हैं। तो उनमें से एक इंपॉर्टेंट ऑर्डर है Orthoptera, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने लास्ट ईयर इंडिया में जो अटैक देखा था लोकस्ट, तो लोकस्ट जो इंसेक्ट थे वो भी इसी फैमिली से, सॉरी इसी ऑर्डर यानी Orthoptera से बिलोंग करते थे, ठीक है। तो ये ऑर्डर इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इनमें जो रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी है ना इन इंसेक्ट्स में बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो गाइज, आज के लेक्चर में हम जो टॉपिक कवर करेंगे वो है Orthoptera का introduction, characters, classification of this order and its sub orders के बारे में। उनके कैरेक्टर्स भी देखेंगे, कुछ इमेजेस से समझेंगे कि आपने इन, इन इंसेक्ट्स को पहले देखा है या फिर नहीं देखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वेरी फर्स्ट टॉपिक को, यानी इंट्रोडक्शन ऑफ द Orthoptera. तो जो Orthoptera जो वर्ड है उसका अगर entomology पढ़े अगर हम, ठीक है, यानी इस वर्ड का मीनिंग क्या है, तो ऐसे इंसेक्ट्स जिनका विंग्स जो होता है वो स्ट्रेट होता है, ठीक है। मतलब Orthoptera है ना, तो टेरा का मीनिंग होता है वो होता है विंग्स, और ऑर्थोप का मतलब होता है स्ट्रेट। यानी जो Orthoptera है, जो ऑर्डर है, उसका मीनिंग ये होता है कि इन क्लास में, सॉरी इस ऑर्डर में वो इंसेक्ट्स रहेंगे जिनके स्ट्रेट विंग्स होते हैं, ठीक है। इसका सिनोनिम अगर हम बात करें तो Orthoptera का सिनोनिम कौन कौन सा सिनोनिम, मतलब हम इनको और किस नाम से जानते हैं, तो सैल्टाटोरिया से जानते हैं, सैल्टोप्टेरा के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये जो ऑर्डर है इसमें जो फैमिली आती है वो होती है एरिकडे, ठीक है। इनके कॉमन नेम्स के बारे में बात करें तो कॉमन नेम्स यानी इनके जो कॉमन एग्जाम्पल्स हैं वो हैं ग्रासहॉपर, लोकस्ट, जिसके बारे में मैं बात कर रहा था कि आपको लास्ट ईयर 2020 में हमने देखा था कि लोकस्ट अटैक हुआ था, जो कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका से स्टार्ट हुआ था और वो अफगानिस्तान, पाकिस्तान होके जो हमारा नदर्न और ईस्टर्न, सॉरी नदर्न और वेस्टर्न साइड ऑफ इंडिया जो है वहाँ पे उन्होंने अटैक किया था, ठीक है। और, और भी एग्जांपल्स इसके, जैसे ग्रासहॉपर, लोकस्ट हो गया, क्रिकेट हो गया, मोल क्रिकेट हो गया, तो ये सारे इनके एग्जाम्पल्स हैं। इनमें बेसिकली आप ये जो मैंने इमेज यहाँ पे यूज़ करा है यही है वो लोकस्ट, ठीक है। ग्रासहॉपर भी होता है, जनरली वो ग्रीन कलर का होता है, और ये ब्राउन कलर के जो होते हैं वो लोकस्ट होते हैं। इनके लेग के बारे में मैंने बताया है कि इनका लेग जो होता है, आप देखो इनका हाइंड लेग जो है किस तरीके से मॉडिफाइड है, ये जंपिंग लेग्स कहता, कहलाता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ तक आपको मे बी समझ में आ गया होगा। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है कैरेक्टर्स। बहुत ही आसान है, आपने इन इंसेक्ट को भी देख लिया, आप बस इनको देखते जाओ, उनके कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं उनको आप देखते जाओ कि कैसे हमें चीज़ें याद रखनी है। सबसे पहला, इनके साइज़ के बारे में आते हैं। तो इनका जो साइज़ होता है medium to large size insects में आते हैं, बहुत छोटे छोटे नहीं होंगे, मीडियम साइज़ या फिर थोड़े लार्ज साइज़ के। दूसरा इनका एंटीना जो होगा वो फिलीफॉर्म होगा, ठीक है। फिलीफॉर्म एंटीना के बारे में मैंने बहुत डिस्कस कर दिया पहले, आप देख सकते हो। उनके लिए तो मैंने सेपरेट लेक्चर्स बनाया हुआ है टाइप ऑफ एंटीना पे, ठीक है। माउथ पार्ट जो होगा मैंडिबुलेट टाइप होता है, ठीक है। प्रोथोरेक्स, थोरेक्स का जो तीन पार्ट मैंने बताया था, प्रो, मेजो और मेटा, तो उसमें प्रोथोरेक्स यानी जो आगे वाला पार्ट होता है वो लार्ज होता है। प्रोनोटम जो होता है कर्व्ड होता है, ventrally covering the pleural region. Pleural मतलब साइड के रीजन को क्या करता है, कवर करता है नीचे से, ठीक है। मतलब नीचे वाला जो पार्ट है दोनों साइड थोड़ा थोड़ा माउथ के रीजन को कवर कर लेता है, साइड वाले रीजन को कवर कर लेता है। Hind legs are saltatorial, saltatorial मतलब जंपिंग लेग्स, ठीक है। ये मैंने बताया था, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, hind legs are saltatorial. Fore wings are leathery, thickened and known as tegmina. इनके आगे विंग्स को हम टेगमिना कहते हैं। They are capable of bending without breaking, यानी इन इंसेक्ट को अगर बीच से अगर हम बेंड करेंगे तो वो टूटेंगे नहीं। टूटेंगे मतलब उनका जो पार्ट है दो, उनके उनका जो बॉडी है दो पार्ट में टूटेगा नहीं, मतलब फ्लेक्सिबल बॉडी होती है। हाइंड विंग्स आर मेम्ब्रेनस, आगे ध्यान देना, फोर विंग्स लेदरी और उसको हम टेगमिना कहते हैं। हाइंड विंग्स जो होता है मेम्ब्रेनस होता है with large anal area. Anal area क्या होता है, मैंने जो विंग जो पढ़ाया था इंसेक्ट के विंग के बारे में, तो मैंने बताया था कि एक एरिया जो पीछे का पार्ट होता है उसको एनल एरिया कहते हैं विंग का, ठीक है। तो जो हाइंड विंग होता है वो मेम्ब्रेनस होता है और उनका जो एनल एरिया होता है लार्ज होता है। They are folded by longitudinal pleats between the veins and kept beneath the tegmina. कहने का मतलब है जो फोर विंग है उसके पीछे मतलब नीचे होता है, बीनीथ मतलब नीचे, नीचे ऑफ द टेगमिना, मतलब फोर विंग के नीचे होता है ये hind wing. Cerci are short and unsegmented. Cerci क्या था, इनका सेंसरी ऑर्गन होता था जो कि इनके सबसे पीछे वाले रीजन यानी हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन, यानी एब्डोमेन के लास्ट में प्रेजेंट होता है। Ovipositor is well developed in female, ठीक है। ओविपोजिटर क्या होता है, इनके रिप्रोडक्टिव पार्ट का, रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक पार्ट है। मेटामॉर्फोसिस ग्रेजुअल होता है, ठीक है। ग्रेजुअल यानी जो प्रोसेस है इंसेक्ट के एग से और एडल्ट तक कन्वर्ट होने का, उसमें क्या होता है कि हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते इंसेक्ट को, ठीक है, अदर स्टेजेस पे, और एकदम से ग्रेजुअल चेंज हो जाएगा। मतलब जो फाइनल स्टेज है यानी एडल्ट और जो लास्ट निम्फ स्टेज है उनमें आपको ग्रेजुअल चेंज दिखता है, एकाएक चेंज चेंज दिखता है, ठीक है। आपको ये भी चीज़ मैंने बता दिया था जहाँ पे मैंने मेटामॉर्फोसिस का लेक्चर लिया हुआ है, ठीक है। Wing pads of nymphs undergo reversal during the development. कहने का मतलब है विंग पैड्स का भी डेवलपमेंट होता जाता है जब वो डेवलपमेंट करता रहता है, ठीक है। स्पेशलाइज्ड साउंड प्रोड्यूसिंग और auditory hearing organs are present, ठीक है। साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन और जो उनका सुनने के लिए जो ऑर्गन चाहिए वो भी इनके पास स्पेशली प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये इनके कैरेक्टर्स हो गए। अब हम मेन आएंगे इसके क्लासिफिकेशन पे। तो हम जानते हैं ऑर्डर का डिवीजन हो सकता है उनके सब ऑर्डर्स में, ठीक है।
तो जो इनका क्लासिफिकेशन है, यानी इस ऑर्डर का क्लासिफिकेशन है वो दो सब ऑर्डर्स में है। पहला ऑर्डर जो है वो है कैलीफेरा और दूसरा है एनसीफेरा। कैलीफेरा और एनसीफेरा का जो डिवीजन है वो किस बेसिस पे है कि जो उनको, उनका जो एंटीना है उनमें सेगमेंट्स कितने हैं, ठीक है। थर्टी से अगर ज़्यादा सेगमेंट है, ठीक है, यानी लंबा है तो एनसीफेरा, और अगर थर्टी से कम सेगमेंट है तो वो कैलीफेरा में आएगा, ठीक है। इसीलिए मैं इन दोनों को, मैंने इन दोनों को एक चार्ट से इसको समझाने की कोशिश करी है। आप पढ़ते जाओ, इनमें डिफरेंस पढ़ते जाओ, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। फर्स्ट है कैलीफेरा में लिखा हुआ है कि antenna is short with less than thirty segments, ठीक है। एनसीफेरा में क्या होगा, एंटीना इज लॉन्ग और मोर देन थर्टी सेगमेंट, जो कि मैंने बेसिस बताया क्लासिफिकेशन का। Tympanum is found on the lateral side of the first abdominal segment और tympanum is found on the fore tibia. Tibia कहाँ का रीजन है? लेग का, तो ये लेग के पास प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इसमें देखेंगे तो फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट में प्रेजेंट होता है। विजन एंड हियरिंग एक्यूट होता है कैलीफेरा में, और इसमें क्या होता है, एनसीफेरा में अगर बात करें tactile response is well developed, tactile मतलब टच, ठीक है। फोर्थ अगर बात करें तो कैलीफेरा में mandibles are specialised for consuming monocop, monocot forage, और इसमें अगर बात करें एनसीफेरा में तो फीड ऑन डायकॉट प्लांट्स। यहाँ पे ध्यान रखना कि कैलीफेरा और एनसीफेरा में जो फूड है यानी कंपटीशन है फूड का वो बहुत कम है, क्योंकि ये मोनोकॉट पे है कैलीफेरा और जो डायकॉट पे है वो एनसीफेरा है, ठीक है। डायूरिनल होते हैं कैलीफेरा, यानी हमेशा 24 आवर्स में कभी भी निकलते हैं। एनसीफेरा नॉक्टर्नल होते हैं, यानी रात को शिकार, यानी रात को फूड के लिए निकलते हैं, ठीक है। Rely on jumping to escape from predators. Calliphora जो है वो जंप करके, यानी बताया था सैल्टेटोरियल लेग जो है इनमें ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है और उसी से वो स्केप करते हैं अपने प्रे और मतलब प्रे और प्रीडेटर का जो रिलेशनशिप है उसमें बचने के लिए ये जंपिंग लेग्स का यूज़ करते हैं। अगर हम बात करें एनसीफेरा में तो रिलाई ऑन क्राइप्सिस। क्राइप्सिस एक प्रोसेस है जिसमें इंसेक्ट अपने आप को क्या करता है, छिपा लेता है, ठीक है। छिपाना किस तरीके से, जैसे देखते हैं ना कि आ, हम इंडियन आर्मी को देखते हैं वो हार्श कंडीशन में या फिर ऐसे में अपने आप को इन्वायरमेंट में छिपा लेता है, उसी तरीके से ये इंसेक्ट्स हैं, इनमें हम दूसरा वर्ड भी यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे हमने वो देखा हुआ है एक लिजार्ड होती है जो अपने या फिर जो कैमिलियन होता है वो अपने कलर को चेंज कर लेता है जिस इन्वायरमेंट में जाता है उस हिसाब से। तो ये इंसेक्ट्स भी उसी तरीके के होते हैं कि अपने आप को स्केप करने के लिए वो अपने बॉडी कलर और अपने आप को उस तरीके से इन्वायरमेंट में ढाल लेते हैं ताकि जो उनका जो प्रे है, ठीक है, सॉरी प्रीडेटर है, वो उसको पकड़ ना पाए, देख ना पाए, ठीक है। अगर कैलीफेरा के बारे में बात करें तो eggs are laid on in groups in solid inside the burrows, लेकिन अगर इनमें बात करें तो एक जो होते हैं सिंगल ले होते हैं, मतलब सिंगल सिंगल ले होते हैं, ग्रुप में एक ले नहीं होते हैं। तो I hope ये दोनों जो क्लासिफिकेशन है यानी सब ऑर्डर जो हैं आपको समझ में आ गया होगा। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ये है कि कैलीफेरा के सब, मतलब जो कैलीफेरा सब ऑर्डर है उनके अंदर हम चलें, यानी इनकी फैमिलीज़ के बारे में। तो कैलीफेरा जो है उनके एक, उनके अंदर जो है एक ही आती है एरिकडे, ठीक है। उनका जो फर्दर क्लासिफिकेशन है वो है एरिकडे, ठीक है, यानी सब ऑर्डर है ये, ठीक है। उसके एग्जांपल्स होते हैं लोकस्ट एंड ग्रासहोपर्स। इसमें एंटीना शॉर्ट होता है, टार्सस जो होता है थ्री सेगमेंटेड होता है, ठीक है। टार्सस क्या है, आ, आप लोगों को मैंने बताया था जब लेग, इंसेक्ट लेग के बारे में, तो इंसेक्ट लेग छः सेगमेंट से बना होता है, उसमें से सेकंड लास्ट जो होता है वो होता है टार्सस। उसके बाद क्लॉज या फिर प्री टार्सस आता है। Ovipositor is short and horny. Tympanum जो होता है लोकेटेड होता है either side of the first abdominal segment, यानी दोनों साइड पे। साउंड जो होता है प्रोड्यूस करने के लिए उनको फेमरो एलरी मैकेनिज्म यूज़ करना पड़ता है। अब ये मैकेनिज्म क्या है, ठीक है, इनके जो लेग्स हैं उसमें पेग का प्रोजेक्शन होता है, यानी पेग निकले रहते हैं, ठीक है। और मतलब ये कहाँ निकले होते हैं, हाइंड फीमर पे, और उसको रब करते हैं अपने रेडियल वेन्स से, ठीक है, हार्ड रेडियल वेन्स। अब ये रेडियल वेन्स कहाँ पे हैं, टेगमेना पे। टेगमेना क्या मैंने बताया था, इनके फोर विंग्स, यानी फोर विंग्स पे ये रगड़ते हैं अपने किसको, हाइंड फीमर बोन पे जो पेग प्रेजेंट है उसको, और ये साउंड प्रोड्यूस करते हैं। और इस मैकेनिज्म को फेमरो एलरी मैकेनिज्म कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो इसमें मैंने एग्जांपल क्या बताया है कि ग्रासहोपर लोकस्ट आता है, तो इसमें से जो लोकस्ट है वो सीरियस थ्रेट है हमारे agriculture में। अभी अटैक हुआ था, मैं इसी के बारे में बात कर रहा था। इनके जो स्वाम्स होते हैं, अगर फेवरेबल कंडीशन मिल गया तो वो ग्रासेस, सेरल्स जो भी हैं उन सबको खा जाते हैं और बहुत तेज़ी में ये अपने आप को ग्रो कराते हैं, यानी इनको, इनकी जो रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो मैंने जो यहाँ फर्स्ट वाला जो डायग्राम यूज़ करा है यही है वो लोकस्ट का डायग्राम, ठीक है। अब हम आते हैं दूसरे सब ऑर्डर यानी एनसीफेरा पे। जो सब ऑर्डर एनसीफेरा है उसका भी तीन क्लासिफिकेशन है फर्दर। एक में आते हैं हमारे लॉन्ग हॉर्न ग्रासहोपर्स, दूसरे में क्रिकेट, और थर्ड जो है वो आते हैं मोल क्रिकेट्स। तो सबसे पहला जो है वो है टेट्टीगोनिडे, ठीक है, जिनमें आएंगे लॉन्ग हॉर्न ग्रासहोपर्स या फिर कैटिडिड्स, ठीक है। इसमें जो एंटीना होता है वो लार्ज होता है, सिलेंड्रिकल होता है, मतलब सिलेंड्रिकल और लॉन्ग होता है, उनके बॉडी से भी लंबा चला जाता है इनका एंटीना। टार्सस जो होते हैं फोर सेगमेंटेड होते हैं। ओविपोजिटर जो होता है स्वॉर्ड लाइक होता है, स्वॉर्ड मतलब तलवार, ठीक है। ऑडिटरी ऑर्गन से अगर बात करें तो फोर टीबिया पे पाया जाता है, जो टीबिया इनका प्रेजेंट है ना लेग में, वहाँ पे ये ऑडिटरी ऑर्गन्स पाए जाते हैं। In each four tibia a pair of tympanum is present. Tympanum क्या है, हियरिंग ऑर्गन, ठीक है। Outer tympanum is larger than the inner. Sound production के लिए एक तो ये हियरिंग हो गया टिम्पेनम के लिए, ठीक है, ठीक है, यानी ऑडिटरी ऑर्गन था। साउंड प्रोडक्शन के लिए एलरी टाइप जो मैकेनिज्म है वो होता है इसमें। A thick region on the hind margin of the fore wing, यानी स्क्रैपर जिसको कहते हैं, is rub against a row of teeth in the file. File क्या है, स्टीरियोटरी वेन है जो कि प्रेजेंट होता है वेंट्रल साइड, ठीक है। और वेंट्रल साइड कहाँ पे, फोर विंग्स के।
ठीक है, यहाँ पे मतलब इस चीज़ को वाइब्रेट करते हैं, यानी टीथ यहाँ पे माउथ का टीथ के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। टीथ मतलब जो, जो उभार प्रेजेंट होते हैं उनके बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है। और ये वाइब्रेशन जो होता है, जो रगड़ने से जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होता है उसी से ये साउंड प्रोड्यूस करते हैं। तो यानी जो यहाँ पे जो मैंने सेकंड इमेज दिया है वो ही है आ, किन का एग्जाम्पल, ये है लॉन्ग हॉर्न ग्रासहोपर। आप इनके एंटीनाज को देख सकते हो, बहुत लंबे लंबे होते हैं, ठीक है। I hope ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी। जो इनका सेकंड क्लासिफिकेशन है वो है ग्राइलिडे, यानी जिनमें इनमें क्रिकेट हम देखेंगे। क्रिकेट आप सबसे पहले इमेज देख लो कि क्रिकेट आपने ऐसे इंसेक्ट्स देखे होंगे, इनको हम कहते हैं क्रिकेट्स, ठीक है। इनमें जो एंटीना होता है लंबा होता है, यानी एंटीना इज लॉन्ग. टार्सस के बारे में बात करें तो फोर सेगमेंटेड। ओवी पॉजिटिव अगर देखें तो सिलेंडर, सिलेंडर यानी लंबे होते हैं, निडल लाइक, ठीक है। फोर विंग्स के बारे में बात करें तो एब्रप्टली बेंट, ठीक है। फोर विंग्स यानी आगे वाले विंग्स जो होते हैं एब्रप्टली बेंट होते हैं down to cover the sides of the body, यानी इनके जो फोर विंग्स हैं वो बॉडी को कवर करने में हेल्प करते हैं। हाइंड विंग्स अगर बात करें तो एक्यूमिनेट टाइप होते हैं, they are produced into a pair of long process which project beyond the abdomen. इसका मतलब ये हुआ कि हाइंड विंग एक्यूमिनेट टाइप मतलब इनका जो विंग होता है हाइंड विंग वो पूरे बॉडी को कवर करते हुए बहुत उनके बॉडी को भी पार कर जाता है, ठीक है। सर की अगर बात करें यानी जो सेंसरी ऑर्गन है लॉन्ग होता है और अनसेगमेंटेड होता है। ऑडिटरी ऑर्गन अगर हम बात करें तो ये सिमिलर है जैसे कि लॉन्ग हॉर्न ग्रासहॉपर में प्रेजेंट था, क्रिकेट में भी उसी तरीके का है। मेल्स जो होते हैं वो स्ट्रूड टाइप होते हैं, यानी स्ट्रूड होते हैं नाइट के टाइम पे, ठीक है। और they produce shrill crimping noise, ठीक है। क्रिम्पिंग नॉइज मतलब आपने जिसे हम जनरली कहते हैं ना, आ, जैसे आपने कभी रात में सुना होगा कि जिसको हम जनरल वर्ड में झिंगुर का आवाज़ कहते हैं, ठीक है, ये उस तरीके के साउंड्स को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। और ये जो है हाउस होल्ड पेस्ट हैं, ये आ, मतलब क्रॉप को डैमेज बहुत कम करते हैं, ठीक है। अब जो लास्ट क्लासिफिकेशन है वो है मोल क्रिकेट्स का। अगर मोल क्रिकेट से अगर बात करेंगे तो जनरली हम इन्हें देखते नहीं, मतलब हमें जनरली नहीं दिखते हैं ये, ठीक है। इन ये जो है बर्रो करके ज़मीन के अंदर रहते हैं, ठीक है। तो they are brown coloured insects found inside the burrows. Eyes जो होती हैं इनकी रेड्यूस्ड होती हैं। Pronotum is elongated, ovate and rounded, ठीक है। फोर विंग्स अगर बात करें तो फुसोरियल होता है, fossorial four wing four sorry four legs जो होते हैं फुसोरियल टाइप होते हैं और उससे ही वो क्या करते हैं बर्रो फॉर्मेशन करते हैं। टीबिया जो होता है एक्सपेंडेड होता है, डेजिटेट होता है, ठीक है। अब ये देखो, आप इनके फोर विंग्स को देखो, फोर लेग्स को देखो, देख रहे हो, तो इनके लेग्स इस तरीके के होते हैं कि वो बर्रो करने में हेल्प करें, ठीक है। अब जो है इनके a pair of tympanum is found in present in the outer surface of the tibia, ठीक है। ओविपोजिटर जो होता है वेस्टिजियल होता है, वेस्टिजियल मतलब प्रेजेंट तो है लेकिन उसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है, या फिर रूडिमेंट्री फॉर्म में प्रेजेंट होता है। Mole crickets burrow into the soil and feed on the tender roots of the growing plants, ठीक है। तो ये जो है कंप्लीट क्लासिफिकेशन है order Orthoptera का। मे बी आपको ज़्यादा डिटेल लगे या फिर ऐसा लगे कि मैंने कम पढ़ाया है, लेकिन आपको जो बेसिक कैरेक्टर है, बेसिक क्लासिफिकेशन है, मैंने आपको पूरा बता दिया है। तो आप इस लेक्चर को थोड़ा अच्छे से देख लेना, ठीक है। अगर कुछ भी आपको प्रॉब्लम मिल होता है इसके बाद भी तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर इसको पूछ सकते हो। तो thanks for watching this video, till then stay tune. आप हमारे Instagram जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर किसी को भी इस लेक्चर की पीडीएफ या पीपीटी चाहिए तो हमारे Telegram channel go for agriculture से उसे डाउनलोड कर सकता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय।